हेलो एवरीवन, हम NCERT line by line study कर रहे हैं, ठीक है। और NCERT में हम third chapter that is plant kingdom को जो है स्लोली स्लोली कवर कर रहे हैं, ठीक है। तो उसमें हमने एल्गी को स्टडी कर लिया है, उसको हमने ब्रायोफाइट में स्टडी कर लिया है, उसमें हमने टेरिडोफाइट स्टडी कर लिया और हमने जो है मतलब जिम्नोस्पर्म को भी डिटेल में स्टडी कर लिया है। तो आज हम पढ़ेंगे ANGIOSPERM. ANGIOSPERM आ, देखो ANGIOSPERM क्या होते हैं, अगर इनकी जिम्नोस्पर्म के साथ कंपैरिजन किया जाए तो वहाँ पे क्या था, जिम्नोस्पर्म में हमने क्या बोला कि ओव्यूल्स होते हैं, they are not cover by the ovary, इसलिए वहाँ पे सीड कैसे बने, नेकड बने। तो यहाँ पे क्या है, यहाँ पे जो है आपके जो है ओव्यूल क्या है, नेकड है। ओव्यूल क्या है, नेकड है। इन द ANGIOSPERM और flowering plant the pollen grains and ovules होते हैं, ये कहाँ बनते हैं, ये develop in a specialised structure, इसको हम क्या बोलते हैं, फ्लावर बोलते हैं। तो flower is the, flower is the contrasting feature of angiosperm. Angiosperm में क्या होते हैं, फ्लावर मिलते हैं, फ्लावर पाए जाते हैं और फ्लावर कहीं भी नहीं होते आपके ANGIOSPERM जितने भी होंगे उसमें क्या होते हैं, फ्लावर प्रेजेंट होते हैं। तो इन ANGIOSPERM में क्या होता है, सीड जो होते हैं और that is enclose by the fruit, और ANGIOSPERM जो होते हैं are an exceptionally large group of plant है जो कि वाइड रेंज ऑफ, आ, हैबिटेट में पाया जाता है। ANGIOSPERM को हम क्या बोलते हैं, ये मोस्ट हाईली इवॉल्व प्लांट है, ये सब जगह पाए जाते हैं, ठीक है, ये मोस्ट हाईली इवॉल्व प्लांट होते हैं, ठीक है। तो देखो यहाँ का इनका कॉन्ट्रास्टिंग फीचर क्या है, फ्लावर है। फ्लावर में क्या होता है, देखो जब हम फ्लावर को हाई लोअर क्लासेस में भी आपने पढ़ा होगा कि फ्लावर में क्या होता है, कैलिक्स होता है जिसमें सेपल्स प्रेजेंट होती है, ठीक है, कोरोला होता है जिसमें पेटल्स प्रेजेंट होती है, एंड्रोशियम जो कि मेल पार्ट होता है जिसमें स्टेमन्स प्रेजेंट होती है, स्टेमन्स में एंथर होता है, फिलामेंट होता है, ठीक है, और आपका जो फीमेल पार्ट जो है गाइनोशियम होता है, इसमें स्टिग्मा होता है, स्टाइल होता है, ओवरी होता है। तो फ्लावर जो है ये कॉन्ट्रास्टिंग फीचर है किसका, ANGIOSPERM में। तो यहाँ पे क्या होता है, ऑब्वियसली ओवरी के अंदर ओव्यूल प्रेजेंट होते हैं और फर्टिलाइजेशन जब होती है तो आपके ओव्यूल जो होते हैं वो सीड में चेंज हो जाते हैं और जो ओवरी होगी वो फ्रूट में चेंज हो जाएगी। तो यहाँ पे सीड जो होंगे वो कैसे होंगे, कवर्ड होंगे, जिम्नोस्पर्म की तरह नहीं होंगे। वहाँ पे सीड कैसे थे, नेक्ड होते हैं, इसलिए उसको जिम्नोस्पर्म बोला। यहाँ पे ANGIOSPERM होते हैं यानी कि कवर्ड सीड होते हैं, ठीक है, सीड जो है that is covered by the fruit. तो अब बोलते हैं कि ANGIOSPERM जो होते हैं इनका रेंज ऑफ साइज होता है वो टाइनी भी हो सकते हैं, ऑलमोस्ट, माइक्रोस्कोपिक, जैसे बोल्फिया जो होता है वो माइक्रोस्कोपिक होता है, ठीक है, और टॉल ट्रीज भी हो सकते हैं जैसे यूकेलिप्टस जो होता है जिसको हम सफेदे का पेड़ बोलते हैं, ये कितने होते हैं, 100 मीटर तक इनकी हाइट चली जाती है। ये हमें क्या प्रोवाइड करते हैं, ये हमें they provide us food provide मिलता है, हमें इनसे मिलता है, फॉडर मिलता है, फ्यूल मिलता है, मेडिसिन मिलती है and several other commercially important product जो हमें इन ANGIOSPERM से हमें मिलते हैं। अब जो है ANGIOSPERM को हम दो क्लासेस में डिवाइड करते हैं, ANGIOSPERM को हम दो क्लासेस में डिवाइड करते हैं, dicot and monocot, dicotyledonous and monocotyledonous, ठीक है।
बोला कि डाइकॉटिलेडन्स एंड मोनोकॉटिलेडन्स में क्या डिफरेंस होता है? डाइकॉटिलेडन्स क्या होते हैं, इनकी सबसे बड़ी प्रॉपर्टी ये होती है कि इनके सीड में क्या होते हैं, दो कॉटिलेडन होते हैं, दो कॉटिलेडन होते हैं। जैसे आपने सोयाबीन देखा होगा, ठीक है, या आपने जो मतलब बीन्स देखे होंगे, या आपने जो है मतलब ग्राम देखे होंगे, ब्लैक ग्राम देखे होंगे, तो वहाँ पे क्या होते हैं आपके, जब उनको हम देखते हैं तो वहाँ पे क्या होते हैं, दो कॉटिलीडन जो होते हैं प्रेजेंट होते हैं, दो कॉटिलीडन जो होते हैं प्रेजेंट होते हैं, इसलिए हम उनको क्या बोलते हैं, हम उनको डाइकॉटिलेडन्स बोलते हैं, ठीक है। ये आपके कॉटिलेडन्स है, ये आपका जो है मतलब प्लम्यूल है और ये आपका क्या है, रेडिकल है। प्लम्यूल क्या करेगा, ये आपका जो है स्टेम बनाएगा और रेडिकल क्या करेगा, आपका प्राइमरी रूट बनाएगा। ये हम डिटेल में पढ़ेंगे, आपकी नेक्स्ट यूनिट जो होती है इसी के ऊपर है। तो यहाँ पे डाइकॉट में क्या होता है, दो कॉटिलेडन्स होते हैं, इसलिए उनको हम डाइकॉट बोलते हैं, जो कि नरिशमेंट प्रोवाइड करते हैं एम्ब्रियो के लिए। और मोनोकॉट में क्या होते हैं, केवल एक ही कॉटिलेडन होता है, जिसको हम स्क्यूटेलम बोलते हैं, स्क्यूटेलम बोलते हैं, एक ही कॉटिलेडन होता है। अब देखो फ्लावर प्रेजेंट होते हैं, फ्लावर में जो मेल सेक्स ऑर्गन है उसको हम क्या बोलते हैं, स्टेमन बोलते हैं। मेल सेक्स ऑर्गन को हम क्या बोलते हैं, स्टेमन बोलते हैं। और स्टेमन में क्या होता है, आप देख सकते हैं यहाँ पे स्टेमन की डायग्राम बनाई है। स्टेमन में क्या होता है, स्टेमन में क्या होता है आपके यहाँ पे एंथर होता है और क्या होता है, फिलामेंट होता है। स्टेमन के पास क्या होता है, एंथर होता है और फिलामेंट होता है, ठीक है, एंथर एंड फिलामेंट का बना होता है। उसी तरह जो फीमेल पार्ट है उसको हम क्या बोलते हैं, उसको हम कार्पल्स बोलते हैं। कार्पल्स के कितने पार्ट होते हैं, तीन पार्ट होते हैं। कार्पल्स के कितने पार्ट होते हैं, तीन पार्ट होते हैं। सबसे ऊपर वाला पोर्शन को हम क्या बोलते हैं, स्टिग्मा बोलते हैं, और फिर स्टाइल होता है, फिर ओवरी होता है। ओवरी के अंदर क्या होते हैं, हमारे ओव्यूल प्रेजेंट होते हैं, और इस ओव्यूल्स के अंदर क्या होता है, फीमेल गैमीट बनता है, फीमेल गैमीट बनता है, ये भी आपने याद रखना है, ठीक है। और आपके स्टिग्मा और स्टाइल और ओवरी जो है ये तीन पार्ट होते हैं। वैसे ही आपके एंथर एंड फिलामेंट, एंथर में क्या होते हैं आपका स्पोरेंजी होता है, पॉलन सैक होता है, और उस पॉलन सैक में क्या बनते हैं, पॉलन ग्रेन बनते हैं, और पॉलन ग्रेन आगे चल के क्या करता है, वो मेल गैमीट बनाता है, मेल गैमीट बनाता है। तो हम क्या बोल सकते हैं कि पॉलन ग्रेन जो है वो क्या है, वो एक रिड्यूस्ड मेल गैमेटोफाइट है, रिड्यूस्ड मेल गैमेटोफाइट है। तो यहाँ पे क्या है, हम देख सकते हैं कि आपका जो यहाँ पे अगर मेल सेक्स ऑर्गन जो है फ्लावर में क्या है, स्टेमन्स होता है, और स्टेमन जो होता है वो दो पार्ट का मिलकर बना होता है। एक लंबा जो है फिलामेंट होगा और एंथर जो है इसके टिप पे होगा। एंथर के अंदर क्या होता है, इसके अंदर मियोसिस होती है, इसके अंदर पॉलन सैक होते हैं, और उस पॉलन सैक में क्या होते हैं, पॉलन मदर सेल होते हैं, जो क्या करेंगे, जो क्या करेंगे, मियोसिस होगी और वो पॉलन ग्रेन बनाएँगे, वो क्या बनाएँगे, पॉलन ग्रेन बनाएँगे। वैसे ही फीमेल सेक्स ऑर्गन जो होता है उसको हम पिस्टल भी बोलते हैं, कार्पल भी बोलते हैं। इसके अंदर तीन पार्ट होते हैं। पिस्टल जो होता है वो क्या होता है, इसके अंदर स्टिग्मा स्टाइल ओवरी, ओवरी के अंदर बहुत सारे ओव्यूल हैं, और ओव्यूल के अंदर जो होते हैं फीमेल गैमेटोफाइट होता है, जिसको हम एम्ब्रियो सैक बोलते हैं। पढ़ेंगे इसके बारे में डिटेल में, ये चैप्टर जो मतलब आपकी क्लास प्लस टू में जो होता है डिटेल में पढ़ाया जाता है। जब हम N C E R T plus two को कवर करेंगे तो उसमें हम डिटेल में इनको पढ़ेंगे। तो यहाँ पे स्टिग्मा, स्टाइल, ओवरी जो होता है, ओवरी के अंदर क्या होगा, ओव्यूल होगा, ओव्यूल के अंदर क्या होगा, फीमेल गैमेटोफाइट होगा, और फीमेल गैमेटोफाइट के अंदर क्या होगा, आपका फीमेल गैमीट होगा। फीमेल गैमेटोफाइट अगर देखा जाए ना, अगर मैं इसे थोड़ा सा आपको क्लियर कराऊं तो ये क्या है, स्टिग्मा होगा, this is called as a style और this is called as the ovary. और ओवरी के अंदर क्या है, ओव्यूल है। अगर इस ओव्यूल को मैं ऐसे देख-, देखूं, यहाँ पे ओव्यूल होते हैं, ठीक है, ओव्यूल्स होते हैं, और ओव्यूल जो होता है उसमें क्या होता है आपका फीमेल गैमेटोफाइट होता है, फीमेल गैमेटोफाइट होता है। तो ये फीमेल गैमेटोफाइट में क्या होता है, फीमेल गैमेटोफाइट में क्या होते हैं आपके तीन सेल्स होते हैं, that is called as the antipodal cell, और बीच में क्या होते हैं आपके पोलर न्यूक्लियाई होते हैं दो, और साथ में क्या होगा एक एग सेल होता है और दो आपके जो है सिनर्जिड होते हैं। तो ये सारा का सारा क्या है, ये फीमेल गैमेटोफाइट है। इसके अंदर क्या होते हैं, तीन एंटीपोडल सेल्स होते हैं, एक दो सेंट पोलर न्यूक्लियाई होते हैं और दो सिनर्जिड और एक एग सेल जो होता है प्रेजेंट होता है। ये भी आपने याद रखना है। तो seven celled eight nucleate cell होता है आपका जो फीमेल गैमेटोफाइट है। पोलर न्यूक्लियाई क्या करेंगे, ये फ्यूज सारा का सारा हैप्लॉइड ही, पोलर न्यूक्लियाई क्या करेंगे, ये पोलर न्यूक्लियाई क्या करेंगे, फ्यूज कर जाते हैं और क्या बनाते हैं, सेकेंडरी न्यूक्लियस बनाते हैं, हम बाद में पढ़ेंगे, ठीक है। और पॉलन ग्रेन क्या करेगा, जैसे ही एंथर के ऊपर पहुंचेगा, पॉलन ग्रेन जैसे ही एंथर के पास पहुंचेगा तो उसके पास दो गैमीट होते हैं। वो कैसे भी एजेंसी के थ्रू पहुँच सकता है, हवा के द्वारा, पानी के द्वारा, या ऑर्गेनिज्म जो एनिमल्स के द्वारा भी क्या होती है, पॉलिनेशन हो जाती है, ठीक है। तो इसी को हम क्या बोलते हैं, पॉलिनेशन बोलते हैं। पॉलिनेशन मतलब transfer of the pollen grain from anther to stigma is called as the pollination. देखो यहाँ पे अगर पॉलन ग्रेन बनेंगे वो कहाँ ट्रांसफर होंगे, एंथर टू स्टिग्मा ट्रांसफर होंगे by the agency of wind, then it is called as the anemophily, by the agency of insect then it is called as the entomophily, और by the agency of animals that is called as the, उसको हम क्या बोलेंगे, जूओफिली बोलते हैं। और पानी के थ्रू जा रहे हैं then it is called as the hydrophily. जैसे ही आपका पॉलन ग्रेन यहाँ पहुंचेगा उसके पास क्या होंगे, दो मेल गैमेट होते हैं। एक मेल गैमेट क्या करता है, वो फ्यूज हो जाता है एग सेल के साथ और क्या बनाएगा वो, वो क्या बनाएगा आपका जाइगोट बनाएगा। जाइगोट क्या करेगा, एम्ब्रियो बनाएगा। लेकिन दूसरा मेल गैमेट जो होता है वो फ्यूज हो जाता है आपके इन दो पोलर न्यूक्लियाई के साथ और क्या बन जाती है यहाँ पे, दोनों पोलर न्यूक्लियाई क्या है, एन एन है, एन एन है, और एक इनके साथ मेल गैमेट जो है फ्यूज हो रहा है, तो ये क्या बना रहा है, ये ट्रिप्लॉइड एंडोस्पर्म बना रहा है। ये क्या बना रहा है, ट्रिप्लॉइड एंडोस्पर्म बना रहा है। तो मैंने आपको बताया था कि जिम्नोस्पर्म में जो एंडोस्पर्म होती है वो फर्टिलाइजेशन से पहले बनती है और ANGIOSPERM में जो एंडोस्पर्म होती है फर्टिलाइजेशन के बाद बनती है और कैसी होती है, ट्रिप्लॉइड होती है। लेकिन जिम्नोस्पर्म में क्या होती है, वो हैप्लॉइड होती है, ठीक है। तो यहाँ पे देखो दो बार फ्यूजन हो रहा है, एक तो एक मेल गैमीट आपका सेकेंडरी न्यूक्लियस के साथ फ्यूज कर रहा है और एक जो एग सेल के द्वारा फ्यूज कर रहा है, तो यानी कि दो बार फ्यूजन हो रही है, that is called as the double fertilization, ठीक है। एक में तीन चीज़ें फ्यूज कर रही हैं, दो पोलर न्यूक्लियाई और एक male gamete, that is called as a triple fusion, और एक में क्या हो रहा है आपका मेल एंड फीमेल गैमीट जो है फ्यूज कर रहे हैं, that is called as the, उसको हम क्या बोलेंगे, सिनगैमी बोलते हैं। इन दोनों इवेंट को सिनगैमी एंड ट्रिपल फ्यूजन को मिला के हम क्या बोलते हैं, डबल फर्टिलाइजेशन जो है बोलते हैं। अब कॉन्ट्रास्टिंग एग्जाम्पल इसका फ्रिटिलेरिया और लीलियम में हम पढ़ते हैं, ठीक है, जो आपकी हायर क्लासेस की NCERT में जब आप प्लस टू क्लास की जो NCERT स्टडी करेंगे उसमें आपको डिटेल में हम डबल फर्टिलाइजेशन जो है स्टडी करेंगे। तो पॉलन ट्यूब जो होती है, पॉलन ग्रेन जो होते हैं ये जर्मिनेट करते हैं स्टिग्मा के ऊपर and resulting in the form pollen tube formation होती है और grow through the tissue of the stigma and style and reach करते हैं ओव्यूल में, और पॉलन ट्यूब जो होती है एम्ब्रियो सैक में एंटर कर जाती है जहाँ पे दो मेल गैमेट जो होते हैं डिस्चार्ज होते हैं और one of the male gamete जो होता है वो फ्यूज़ होता है एग सेल के साथ और जाइगोट बनाता है, सिनगैमी इसको बोलते हैं। और अदर मेल गैमेट जो होता है वो फ्यूज़ करता है डिप्लॉयड सेकेंडरी न्यूक्लियस के साथ और ट्रिप्लॉयड प्राइमरी एंडोस्पर्म न्यूक्लियस बनाता है। और इन्हीं इन्वॉल्वमेंट की वजह से, इन्हीं दो फ्यूजन की इन्वॉल्वमेंट की वजह से हम इसको क्या बोलते हैं, डबल फर्टिलाइजेशन बोलते हैं, जो कि यूनिक इवेंट है हमारे ANGIOSPERM का। तो zygote develop into embryo with one और टू कर ऑब्वियसली जब जाइगोट बन गया, फर्टिलाइजेशन होगी, तो जाइगोट क्या करेगा, वो एम्ब्रियो में डेवलप हो जाएगा। एम्ब्रियो जो होगा उसके पास दो कॉटिलेडन होंगे तो वो डाइकॉटिलेडन एम्ब्रियो है, अगर एक है तो उसको मोनोकॉटिलेडन एम्ब्रियो बोलेंगे। और आपकी जो एंडोस्पर्म है वो क्या करेगी, और नरिशमेंट प्रोवाइड करेगी जर्मिनेटिंग एम्ब्रियो के लिए। और आपका जो ओव्यूल है वो क्या करेगा, वो आपके सीड में चेंज होएगा और ओवरी जो होगी वो फ्रूट में चेंज हो जाएगी। ये सारे के सारे इवेंट जो होते हैं पोस्ट फर्टिलाइजेशन इवेंट होते हैं। देखो यहाँ से मान लो कि आपका जो है ये, ये क्या है, ये मान लो आपकी स्टिग्मा है, स्टाइल है, ओवरी है, ओवरी के अंदर क्या है, ओव्यूल प्रेजेंट है। ओव्यूल के अंदर क्या प्रेजेंट है, हमारा जाइगोट प्रेजेंट है, एंडोस्पर्म प्रेजेंट है। तो यहाँ पे क्या होगा, एंड जाइगोट क्या करेगा, एम्ब्रियो बनाएगा, एक इवेंट ये हो गया। उसके बाद एंडोस्पर्म क्या करेगी, नरिशमेंट प्रोवाइड करेगी एम्ब्रियो के लिए, और जो हमारा ओव्यूल होगा वो सीड में चेंज हो जाएगा और जो ओवरीज होगी वो फ्रूट में चेंज हो जाएगी। इसलिए हमारे फ्रूट कैसे होते हैं, वो कवर्ड होते हैं। तो during this event ovule develop into seed and ovaries होते हैं दे डेवलप इनटू फ्रूट, और लाइफ साइकिल ऑफ ANGIOSPERM जो होती है आपकी ये दिखाई गई है, ठीक है। देखो यहाँ पे आपका मस्टर्ड प्लांट दिखाया गया है। मस्टर्ड प्लांट में क्या होता है, आप देख सकते हैं कि इसके ऊपर फ्लावर लगे हुए हैं। जो मेल फ्लावर है, मेल पार्ट है, उसको हम एंड्रोशियम बोलते हैं, उसको हम कार्प स्टेमन बोलते हैं। स्टेमन के ऊपर एंथर है, फिलामेंट है, और फीमेल पार्ट के उसको हम बोलेंगे कार्पल बोलेंगे, पिस्टल बोलेंगे। तो इसके तीन पार्ट होते हैं, स्टिग्मा, स्टाइल एंड ओवरी। अब एंथर के ऊपर क्या बनेगा, माइक्रोस्पोरेंजियम के अंदर माइक्रोस्पोर बनेंगे और माइक्रोस्पोर आगे चल के क्या बनाएँगे, ये पॉलन ग्रेन भी इनको बोलते हैं, इनको मेल गैमेटोफाइट भी बोलते हैं, जो आगे चल के क्या बनाते हैं, आपके दो मेल गैमेट बनाते हैं। आप देख रहे होंगे यहाँ पे दो मेल गैमेट जो होते हैं पॉलन ट्यूब के थ्रू क्या हो रहे हैं, वो ट्रांसमिट हो रहे हैं। उसी तरह आपके जो यहाँ पे आप देख सकते हैं यहाँ पे जो है स्टिग्मा स्टाइल ओवरी में ओव्यूल है, ओवरी में मेगास्पोर मदर सेल बना, ओव्यूल में मेगास्पोर मदर सेल क्या करेगा, फीमेल एम्ब्रियो सैक बना रहा है। ये एम्ब्रियो सैक जो है इसमें तीन एंटीपोडल सेल्स है, यहाँ पे दो पोलर न्यूक्लियाई है और एक एग सेल है और दो सिनर्जिड हैं। तो यहाँ पे एक मेल गैमेट क्या करेगा, एग के साथ फ्यूज़ करेगा और एक क्या करेगा आपका सेकेंडरी न्यूक्लियस के साथ फ्यूज़ करेगा, एक एग के साथ और दूसरा किसके साथ करेगा, इसके साथ फ्यूज़ करेगा और क्या करेगा, जायगोट बनेगा और एंडोस्पर्म बनेगी और फिर क्या होगा, ये ऐसे जो मतलब एम्ब्रियो डेवलपमेंट में क्या होगा, एक नया प्लांट जो है तैयार हो जाएगा। तो this is, these are all event that occur in angiosperm, ठीक है। ये सारे के सारे इवेंट जो होते हैं कहाँ होते हैं, ANGIOSPERM में होते हैं, ठीक है। तो हमने क्या क्या पढ़ लिया है, हमने <clears throat> algae को कंप्लीट कर दिया है, हमने जो है ब्रायोफाइट को कंप्लीट कर दिया है, हमने जो है टेरिडोफाइट को कंप्लीट कर दिया है और साथ में हमने जो है आपके जो है मतलब जिम्नोस्पर्म और ANGIOSPERM को भी कंप्लीट कर दिया गया, ठीक है। उसके बाद अब कौन सा टॉपिक आता है कि लाइफ साइकिल। यहाँ से भी एक क्वेश्चन हमेशा नीट एग्जाम में पूछा जाता है आपके, ठीक है। NEET, TGT, PGT, KVS वगैरह सब एग्जाम में जो है यहाँ से क्वेश्चन पूछे जाते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे हम लाइफ साइकिल जो है इसका स्टार्ट करेंगे, ठीक है, ओके।